हेलो दोस्तो स्वागत एक बार फिर्स आपका मारे इस नहीं वीडियो में दोस्तो आज के बाद आपका missing number का एक भी स्वाल गलत नहीं होगा यह मेरी पकी guarantee है क्योंकि आज हम सभी 12 ताइप एक question cover करेंगे missing number में कैसे बनते हैं ठीक है दोस्तो तो कत्य वीडियो को start दोस्तों करेंगे type 1 type 1 में हमारे पर कैसे question बनते हैं दोस्तो टाइप 1 में हमारे पर ऐसे table दिया होता है वहाँ value दिये होती है और बीट में कही question mark लगा होगा वहाँ हमें तूड़ना होगा उस question mark पर क्या आ रहीगा जैसे यहां पर हमें यह question mark दिये होगा है यहां पर कौन सी value आगा हमें वह find करनी है यह जाए तो सीरी चल सकती है vertical चाहे horizontal हम पहले वर्टिकल चेक करेंगे दोस्तों देखेंगे दो value से यह किसी बनती है के नहीं ठीक है आठ और 9 को जोड मुटिपले कुछ भी करके हमें देखना तीन बनेगा कर नहीं आठ नो से हमें पता है नहीं बन सकता ठीक है तो हम चलेंगे horizontal अब आठ और शे को जोड़े आठ और 14 यहां पर साथ है जिस 14 को अब दोस्तों 10 10 को 2 से divide करेंगे तो क्या बनेंगा 5 तो हमारे पास 5 क्या जलगी option B होज़ते हैं यह चिस दोस्तों टाइप 1 में ऐसे table दिया होता है question mark लगा होता है और उसका answer find करना होता है अब देखेंगे दोस्तों type 2 उसमें कैसा question बनता है आज हम सभी 12 type के cover करेंगे ठीक दोस्तों अब हमें पता है यहाँ question mark पे क्या value आएगी वो हमें find करना है अब हमें पता 208, 27, 26, 125 किसी न किसी number के square यह cube होते है तों आध्या हम cube जारते है इतना तो आप देखें दोस्तों 8 किस का cube होता है यह हमें पता 2 का cube होता है 8 ठीक दोस्तों अब 27, हमें पता है 3 क और यहां पर क्या आज़ेगा सेमन का क्यूब क्या होता है थी फूर थी तीन सो तेर्टारीस होता है ठीक है दोस्तों हमारे पास option क्या आज जाएगी option C हो जाएगी ऐसे हम ऐसे question को check करते हैं ठीक है दोस्तों यह थी हमारे पास type 2 अब देखते है type 3 में कैसा question बनता है वो भी अल्ला को question है ठीक है दोस्तों सबसे पहले हमें check करना है तो square a cube जक्या हम square cube आता है ठीक है दोसके उसके बास बॉस मानिस पर जाना है तो देकिन यह किसी नमबर के square है क्यों तो नहीं है देखो ध्यान से यह किसी नमबर के square ही है क्योंकि option भी वैसे दी हुई है और यहाँ पर नमबर भी वैसे ही है तो देखो दोस्तों 149 यह किस नमबर का square होता है यह 1 का square होता है 14 में पदाँ 2 स्कोईर रोता है 9 3 ऊता है 1 2 3 और यहाँ पर एक मिए आगया महाल सादा की ऑप्षिन भूम इस के सम्हुर्ण फिक्रेंव मे कैसा नमबर कॉष्ण मता Singing यहां पर क्या करना है यहां पर कोश्टन निचे दिए हो आपको जहाँ पर पीडियों यह दिसमय और ही वह ग्याया पता है रहा का स्कुर्इर होता है और यहां पर यह 11 और 13 तो फिर 15 का स्क्वेर बनेंगा 15 का स्क्वेर क्या था दोस्तो 225 होता है 225 वारे पर सुप्षिन C हो जाएगी आप इसको एक और तरीके से चेक कर सकते थे 20 माइनस 9 20 में से अगर 9 जोड देंगे 29 बनेगा 29 के साथ कोई लिक नहीं है कोई connection निए निए बनता 20 माइनस 9 करेंगे 11 यह 11 का स्क्वेर बन रहा है ऐसको ऐसे चेकर ना इसको 24 माइनस 11 करेंगे 13 13 का स्क्वेर एक से उननतर होता है ऐसे क्वेशन को सभी तरह से चेकर करके देखना होता है यहां पर 225 आ गया option C हो गई अब देखते थो type 5 type 5 में कैसा question बनता है यह थे हमारे पास dosa वाले question देखो अब हमारे पास है type 5 type 5 में कैसा question बनते है दोस्तो हमने dosa देख लिया अब देखने starfish starfish में क्या होता है उसके edges की ऊपर नंबर रखे रते हैं और कहीं पर एक question mark दिया होगा हमें उस question mark के ऊपर कौन सा number होगा वो पता करना है ठीकिए दोस्तों यह question mark ऐसे कुछ नहीं है दोस्तों फ्री के number है अब देखो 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 यह 8, 16, 24 लेकिन exam में गरबड हो जाती है ठीकिए दोस्तों त्यान से अब आठ के टेबल है आठ के टेबल आठ के टेबल आठ के टेबल आठ के टेबल यहां पर 64 option B कर देना यहां पर मालो वैली कोई और आ जाए तो उसको चेक करेंगी प्लस होगा यह माइनस होगा जाए उनमें कुछ लोजिक बनेगा लेकिन अगर square root दिया हुआ है तो भी हो जाएगा simple ठीक दोस्तों यह थी हमारे पास type 5 अब देखते है type 6 तो दोस्तों यह हमारे पास type 6 type 6 में हमारे पास कैसे question बनेगी lollipop वाले ठीक है ऐसे lollipop बनी होगी triple triple तो हमें देखना है कौंसी वाली खाल ली है उसको हम बर देंगे देखो दोस्तों यह पे question mark के ओपर कौंसी value आएगी हमें कहां से देखना है सबसे पर क्या check करना है square root उसके बाद देखें क्या check करना है तो कोई हमें देखनी रही value अब देखें इनमें जोड़ मुल्ड़ कुछ में बनता है के नहीं यहां उपर है शोटी value यहां पे है बड़ी value तो हमें यह तो पता चल गए उपर वाली 2 value से नीचे बड़ी value बन रही है ऐसे हम idea लगाएंगे ठीक जो बड़ी value है उसको देखेंगे यह है 30 यह 3 और 5 के अब जोड़ करें तो 8 8 से 30 बनेगा नहीं अगर minus करते तो 2 बनेगा 2 से 30 कोई logic नहीं बन रहा तो इनकी multiply करेंगे 3 और 5 की multiply करेंगे दोस्तों 5 3 15 बन गया यहां पे है 30 तो हमें थोड़ idea बिल गया 15 का अगर double करेंगे तो 30 बन गया 70 हमारे पास option कोई सी बनेगी 70 बनेगी option C हो जाएगी ठीक है दोस्तों ऐसे question को n से check करेंगे हम ऐसे वाली value को fill करेंगे ठीक है दोस्तों अब हम देखेंगे type 7 type 7 में और कैसे question बनता है कैसी figure आती है ठीक है ठीक है दोस्तों सभी cover करके जाएए तो देखेंगे अब type 7 अब दोस्तों मारे पास है type 7 type 7 में ऐसी वाली figure दी होती है कहीं पे question mark लगा होगा हमें देखना है question mark उपर क्या है ठीक है दोस्तों अब देखेंगे यहां पे बड़ी value यहां पे बड़ी value हमें पता चल गया यह side वाली 4 value है यह कुछ ना कुछ आप नहीं खिचडी पकाके बीच में यह जो number बना रही है ठीक है दोस्तों अब देखेंगे वह किचडी क्या है देखो दोस्तों अब इन दोनों के जोड़ूं मैं इन दोनों को यह इन दोनों को 5 और 3 की जोड़ करो तो 8 हो गया दो और 2 के जोड़ करें तो 4 बन गया यह 12 बन गया अगर इनकी multiply करों तो 48 बन गया means यह 61 के आज पास भी नहीं बन रहा अगर इनका जोड़ करते हैं तो ठीक है दोस्तों अब इनकी multiply करेंगे तो 15 हो गया दो और 2 की multiply करेंगे तो 4 अब 15 को अगर मैं मेरे दिमान वेकितम से आगया 15 की 4 से multiply करो तो 60 बन सकता है इसलिए मैंने multiply किया अब यहां में 61 means इन दोनों की multiply इन दोनों की multiply और फिर आपस में multiply करके बना 60 उसमें एक जोड़ दो तो 61 बन गया अब यह पक्का नहीं पता है लोजिक सही लेकर नहीं दोस्तों मझी ALEX à 12 की तो 144 Chaos tässä यह लोजिक यह पर लगाएंगे अपना answer पायेंगे ठीक है 7 की है की 5 की दोस्तों 10 10 की साथ 70 प्लस 1 करेंगे तो दोस्तो 71 बीच में यहां पर रख दो और अपना नुम्बर पाओ ठीक दो यह था option A 71 आप देखते हैं दोस्तो टाइप 8 टाइप 8 में कैसी फिगर होती है उसको कैसे हैंडल करेंगे देखते हैं अब हमारे पास है टाइप 8 में कैसा कोशनमा बता है ऐसे दोस्तो फिगर दी होगी और यहां वीच में कोशनमा के लगा होगा होगा है कोशनमा के ऊपर क्या वैल्यू आएगी यहरों के पांचमा वीच में आप की शुटका बोलता है मेरे को भी फिलना है तो खिला लेंगे यह कुछ चार दोस्ता अपने कैममबड खिर रहे हैं पांच माँ बीच में आ पर शुटका बोलता है मेरे को भी खिरना है तो खिला लेंगे है कोई टेंसर नहीं है ठिक है दोस्तो लेकिन इसको बिठा के अराम से खिलाएंगे अब देखो दोस्तों यहां पर 3 है यहां 5 है यहां 4 सब्दों है यहां कोश्ण मारगे यहां पर हमें उसका नंबर find कर रहा है missing number क्या है ठीक है दोस्तों अब 3 से बार 16 क्या logic बन रहा है 3 सो 16 की बीच में 5 दिया हुआ है किसी कारणवर्ष दिया हुआ है तीर की 5 से multiply करूं 15 और एक जोड़ दो 16 बन गया तो अब multiply करी हमें पता चलगे 15 16 के आसपास है इसलिए मैं इससे multiply की उन्हें दिया हुए हमें पता इसका कोई रिजन है अब देखें दोस्तों 16 की 5 से multiply ज़ए पांच से और एक जुड़ रहा है वैसी अब 406 की 5 से multiply करेंगे तो दोस्तों 406 की 5 से multiply करेंगे तो जल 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 जी होगी 6 5 30 3 5 0 0 3 आगया 5 जोकी 20 20 30 आ गया लेकिन प्लस 1 भी करना है तो दोस्तों क्या आजएगा 20 31 ये दोस्तों जो 5 वन का दोस्त खेलना चाता उसकी ये आगए सिटिंग 20 30 ये आजएगा option C ठीक है दोस्तों ये थे हमारे पास टाइप आठ अब देखे है टाइप 9 में कैसी figure होती है कैसे question बनता है उसको देखते हैं तो दोस्तों आप है हमारे पास type 9 दोस्तों type 9 में कैसे question बनते हैं दोस्तों जब भी आपको ऐसे केक आप इनको जोड़ के देखो पहले उपर वाली लिए पहले जोड़ को चेह और चार दस और दो बारा हो गया ठीक है दोस्तो चेह और तीन नौ और एक दस इनके अगर मंटिप्ली करो तो 120 बनेगा जोड़ दो तो 22 बनेगा लेकिन याप हमें 66 चाहिए तो यह हमारा कोई चाहिए पांच और एक आशिल सा 66 बन गया में उपर वाली वैल्यू का मंटिप्लाई नीचे वाली वैल्यू को मंटिप्लाई और उन दोनों को जोड़ बन रही है अब इनकी मल्टिप्ली पांच विज़ की तीन से मल्टिप्ली करें के दोस्तों आगए साठ चाहर की बारा बारा दोने चोवीश यह नीचे वाली को मल्टिप्लाई इन दोनों को जोड़ देंगे तो क्या बनेगे दोस्तों 84 एक वाली वैली को मल्टिप्लाई और उनका कॉंबिनेशन बन रहा है यहां पे अब यहां पे बना देगे पांच की पंदरा पंदरों चोग के साथ यह लो अब दोस्तों यह हमारे पास टाइप 10 टाइप 10 में कैसे कौश्ण लोजिक बनाएंगी हमें वहां पर चेक करना है ठीक है दोस्तों अब देखो दोस्तों 9 और 6 कि अगर मैं जोड़ो 9 और 15 15 कि इसके साथ कोई लोजिक नहीं बनाएं ठीक है दोस्तों अब 9 कि इसके साथ हो गया आठ और 13 दोस्तों क्या हो गया यह दोस्तों हमें एक शोटा सा आइडिया लगाया और हमें पता चल गया क्योंकि कोश्चन में किसी भी तरह से गुमापे डाल सकता है अब इसको चेक करेंगी यह लोजिक ल लेगें चार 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 आठ शिक्टीएट ऐसे दोस्तों यहां पर क्यूब भी आ सकता है कुछ बड़ी बात नहीं है ठीक है दोस्तों ऐसे थी यह ताइप 10 अब देखेंगे दोस्तों 11 टाइप 11 में कैसा कौशन बंगते हैं अब दोस्तों यह हमारे पास तैप 11, टैप 11, इमें कैसे कॉश्छन आएगा देखो ततो, ऐसे वाली फिर बंकिए टैप 11 में दो को कॉश्छन जो हैं , बीच वाली वैल्यY वैल्यू क्या बनेगी, साइज वैल्यू बिल्किए वेल्यू से भी बनेदी लिज इनका जोड करकरकि मुलिप्ले किया नहीं हुआ अग नो 5 उ चार का जोड करेंगÔら 9 7 और 6 के मुल्डेप्ले करेंगए इन दोनों के मुल्टेप्ले करकर देख टा है 7 श के 42. ठीक है तो 42 ऑ 9 हमने पता है ऊसे भी हम चेक करेंगी ठीक है यह तो अब इन दोनों का से कुछ आसपास और नमबर मिल जाए लेकिन यहां तुम्हें एक्जैक्टी मिल गया अब देखो दोस्तों इन दोलों का जोड़ साथ और से का जोड तेरा और पांच ही कि तीज क्या बना दोस्तों 43 43 हमारे पास क्या आ जेगी option ए हो जाएगी तो यहां भी 43 यहां भी 43 आ गय दोस्तों ऐसे करके star दिया होता है ठीक है दोस्तों अब यह star चमक रहा है उतना नहीं चमक रहा क्योंकि यहां पर कुछ नमार की जगह पे कोई value नहीं है वह value लगा देंगी तो star चमक जाएगा और हमारी सबी type cover हो जाएगी missing number में तो आपके भी star बन जाएंगे exam ठीक है दो यह जोड़ेंगे जैसे यह जोड़ेंगे यहाँ जोड़ेंगी यह आगे 70 अब आगे चेक कर लेंगे, हम सही कर रहे हैं कि नहीं, 70 की दो से मठी प्रे करेंगे, दोस्तों आएगे 140, इसमें 2 जोड़ देंगे, तो 142, means हमारा लोजिक सही चल रहा है, यहां चेक करने की जुरूरती नहीं पड़ेगी, क्योंकि सभी सीरीज से में चल रही है, तो दोस्त कर ग svenओेव不是 क्योंकि से में 151 आप में 15 1 जोड़ेगे नहीं है, जोस्तों से मारा है जोड़ने की साप इस नके साफ आए डाखारि कि आपून का는 लिका कि तोस्तों से बहुते, तोस्तों से नहीं उन।। जोस्तों से अएवालतीं तोस्तों से पाली पहां